यह देखे गाई यम्मी टीस्टी बहुत डीलिसेद आज हम बनाने जा रहे हैं नास्ता जो की हेल्दी भी है और यम्मी और टेश्टी भी तो दो तरीके का नास्ता बनाएंगे तो पीडियो पूरी देखिए लास्ट में जो नास्ता बनाएंगे बहुत टेस्टी होगा तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम बनाते हैं अपने नास्तों को जो कि सभी को पसंद आने वाले हैं हलो एवर्यवर्यवन है अपस्प्राइब हमारे यूट्शनमे यूट्यप जैनल चाहयम स्था में आज हम बनाने जारा है बेसन का यंइसा ड्होकला जिसमे न चीनि की ज़रूरत होगी न मेन की चीज जरूरत होगी ना इनों की जरूरत होर्ट किसी फिर जरूरत नहीं होगी बहुत यमी बहुत टीस्टी सा डूखला बन करके तियार होगा दो तरीके की नास्ता बश्र然后 पर नेए देखते हैं यह तो सारे जो हमारे पार एंप्लिमेंट हैं वो यहां नहीं है विक्सर वगरा इस वज़े से तो ऐसे काम चला रहा है तो देखिए टेस्ट के नमक आड़ करेंगे बहुत कुछ इसमें नहीं आड़ करेंगी यह हमने डाल दिया है एक स्पून बर करके छोटी नॉर्मल स्पून षांबर के टील जिसकों इसमें डालेंगे जिसके वज़े से हमारे व्लेंगे बहुत मिस्पंजी बनेंगे और यह देखिनिसक इसके konsentancy आप देख-क जाते ही गिरते ही मर्ज नहीं हो रहा है फूड़ा टाइम मर्ज हो जारा तो देख सकते हैं अब इसमें GIS पंच बना ले यह एक स्पून जीरा यह हम इतना बैटर पीस करके इसको रख लेंगे आगे की रेस्पी में भी हम इसको इसको इस्तमाल करेंगे तो देखिए दरदरा सामने ग्राइंड कर लिया है जिसका कई जो यह दरदरा पन है ना बहुत टेस्टी लगेगा खाने में तो यह देखिए ह इस तरह से हमने कर लिया है जैसे आप इच्छा हो ऐसे कर लीचे बस इसमें लंग्स नहीं रहने चाहिए तो इसमें हम डालेंगे चिली फ्लैक्स देख सकते हैं और भी इंक्रेडियन नैट करेंगे विए बच्चों को बहुत बहुत पसंद आने वाले हैं यह देखिए नम कि अज़ मिक्स करेंगे gave a lot of fun how to spend the years and is alive we take How to make a guerra दो दरीक के नासता बना रहना तरी इसलिए ओर इस थीम की कट कर के निकाल देंगे तो यह देख सकते हैं सबस्की आगे रेस्टी में आप योशा कर सकते हैं तो यह देक सकते हैं इस्तरह से माला कर देंगे अपनी नेराजिस को देख सकते हैं और हमें एक सिवपसी चौकोर सी ब्रट मिल जाएगी तो यह देख सकते हैं हमारी स्लाइस छोटी वाली है ज़िए आप चाहें तो आप बड़ी ब्रट भी ले सकते हैं कोई भी ब्रट लें थोड़ा सा ताजी लें क्योंकि रखे वी स्लाव भी और वसकर जाएप में जाएं डात्या कर भी डी देख सकते हैं यकी कौरा इसमें लागा लेंगे अपना टोमाइ टोमाइटो के लिए स्विक्टा जाएं को मन करता रहता है खाना अब करना है अ बड्रट होंग थोपना ऱशुप को बंड़ें सिवथ बाएगे त करका है इसको रगाएंगे और रोल कर लेंगे सी की हाथ बन जाए और ये मदरेए कुंड । अच्छे औज से कबर हो जाएगा कि यह सकते हैं इस तरह सेम लगा लेंगे सारे पर इसी तरह से हले मुझा아서 रखलेंगे देख सकते हैं यह देखें यह तो छो स्बस्केशत द mês Farm का पूरतारा जाए मैं अच्छे पश्मियादा को दिश में बना लेघे को लखातीक है इसी बना साइक बना लखेती, अब आ गे का पॉसिस में एक क्लास पानी है बना प्रोचफे, आप प्रोल साइरृइं, अब पानी काल स्टीमर ये जरूरत नहीं है आप स्टीमर से बना भी सकते हैं तो यह देखिए इस तरह से हम लगा लेंगे और आपको रखते वह नहीं दिखा पाएंगे सायद तो देखिए किस तरह से हमें करना है क्योंकि यहां स्पेस थोड़ी सी कम है किचन कुकि के हिसाब से नहीं है क्योंकि माई केब हैं सब्सुरा इसको कोट करते हुए अच्छे से कोट करें जिसे चारो तरप से अच्छा रहा है तो यह दिखिए एक्स्ट्रा जो होगा है फॉक किसा अज़ता से निकाल लेंगे और ज्यक्स्ट्रा होगा बैठर वो समी गिर जाएगा तो यह तरह से हम रखतेंगे अपनी छनी पर तो य इस तरह से हमने यह रखा हुआ है जो लोग डाइटिंग करते हैं जो लोग जाधा आइल वगरा नहीं खाते हैं उनके लिए यह नास्ता बहुत बहुत ज्यादा अच्छा है तो यह देख सकते हैं ऐसी तरह से हम सारी रख लेंगे जितने में बनाने हैं और इसको ऐसे कबर कर के 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे क्योंकि सारा बैटर हमारा पका हुआ है कुछ भी कुक करने के जरूत नहीं है तो इसको हम इस तरह से कुक कर लेंगे तो यह देखिए जब तक हम दूसरा बना लेते हैं तो यह रख लिए हमने कढाई और कढाई में डाल दिया ओयल तो कढाई में इस तरह से हम लपेटते हुए अच्छे से इसको कर लेंगे फ्राय देखिए आप इसे ब्रेट पकोड़े का भी इसमें टेस्ट आएगा और ब्रेट रोल का भी टेस्ट आएगा तो देखिए इस तरह से हम आराम से कुक कर लेंगे जो कि खाने में बहुत इस तरह से उलटते पलटते अच्छे से फ्राइब करेंगे और धीमी फ्लेम पर ही करेंगे इसके लिए बहुत हाई फ्लेम पर नहीं करेंगे वना यह जल जाएगा हमारा चो भी है कुछी सारी चीज़े पकी हुई है तो इसको ज्यादा देर फ्राइब करने तक पकाना है यह इसके बन चुका है नास्ता बहुत टेस्टी बहुत यमी तो चलिए इसको हम अलग टीशु पेपर निकाल लेते हैं जो इसकी एक्स्ट्रा ओयल होगा ना वह इस पर सारा चला जाएगा यह दिखिए इस तरह से तो सारा निकल जाएगा एक्स्ट्रा और चलिए अब इनको करेंगे और देख लेते हैं कि हमारा दूसरा कैसा हुआ तो यह देखिए दूसरा भी मेरा अच्छे से कुक हो गया रास्ता इनको क्या करना है ऐसे हम करेंगे और देखिए ऐसे निकालने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी तो नाइफ की सहायता से यह देख सकते हैं आप क्योंकि आप खाना चाहें तो ऐसे ही खा सकते हैं बहुत टेस्टी लगेगा मगर इसको थोड़ा सा हम अट्रेक्ट्व लोग देंगे जिससे यह देखने में अच्छा लगे और यमी लगे ना खाने कमानों फिर भी खाये इस वज़े से थोड़ा सा अट्रेक्ट्व अट्रेक्ट्व लगेगी तो यह देख सकते हैं इस तरह से करके हम अट्रेक्ट्व लगेगी तो यह देख सकते हैं इस तरह से करके हम अट्रेक्ट्व लगेगी तो यह देख सकते हैं इस तरह से करके हम अट्रेक्ट्व लगेगी तो यह देख सकते हैं इस तरह से करके हम थोड़ी इसी ओर्गेन ओर दाल देंगे जिसके वज़ए से दिखने में और ज्यादा बैटर लगेगा। बहुत जादा अच्छा लगेगा और बच्चों को बहुत टेस्टी लगेगा। तो यह देख सकते हैं, हमारा बन कर दे आ रहे है हमारा नास्ता, जो कि यम्मी टेस्टी आप देख सकते हैं और देख सकते हैं कितना fluffy है, बिल्कूल बहुत healthy है, बहुत fluffy है और बहुत जहाधा attractive है, यह बच्चे वितम इसके आगे समोसे हैं, यह सब चीज़े नहीं मांगेंगे, गयर का tasty खाना ही मांगेंगे जो कि बहुत healthy, बहुत tasty है, तो इसको हमने serve किया है, टर्माटर केचप के साथ, आप चाहें और चटनी के साथ serve कर सकते हैं, अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like, subscribe and share, मिलते हैं next day, next recipe के साथ, bye bye